दोस्तो यदि आप एक Paytm यूजर है और ऐसे में आप अपने Paytm का UPI pin भूल चुके है तो कैसे आप अपने Paytm का UPI pin को रिसेट करके आपना नया UPI pin set कर सकते है आज मैं पो इस वीडियो पर क्लिया लिए बताऊंगा तो यदि आप अपने Paytm का UPI pin रिसेट करके नया UPI pin set क के आल पर क्लिक करना है तक कि अमना आला वीडियो आने वाला है उसका कर दिया जाए चले दोस्तों सुर करते हैं तो दोस्तों के लिए करना है कि सबसे पहले आपको अपना Paytm open करना है तो अब आपके सामने कुछ इस टाप से दिखाया जाएगा तो आप आपको यहाप यह करना है यहाँ पर लोगों दिये गए हैं आप देख सकते हैं तो आपको इस लोगों के ऊपर क्लिक करना है क्लिक करने के बात दोस्तों आपके सामने कुछ इस टाप सा इंटरफेस दिखाया जाएगा तो आपके पर दिखाया जाएगा तो आप जिस बैंक अकाउंट के उप यहां पर आपको दिखाया जाएगा तो आप जिस बैंक के उपर क्लिक कर दूँगा उसके बात दोस्ता आपको यहां पर क्या करना है दोस्तो नीचे आप जे सकते हैं create new UPI pin, तो आपको बार सिप्ली से create new UPI pin के ओपर फ्रेस करना है, फ्रेस करने के बाद दोस्तों आपके सामने कुछ इस टाइट से दिखाए जाएगा, तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है वो आप ध्यान से देख लिजिए, तो यहाँ पर दोस्तों आप देशेते हैं create six digit UPI pin using your debit card details, मतलब यदि आप UPI pin create करना चाहते हैं, तो ऐसे में आपको यहाँ पर आपना debit card का details डालना होगा, मतलब आपका bank का debit card है, उसका details आपको यहाँ पर डालना होगा, तो यहाँ पर दोस्तों आप देशेते हैं card number, जो की last 6 digit number आपको यहाँ पर डालना है, मतलब आप debit card का expired date है, वो किस महिने में और किस साल में है, वो आपको यहाँ पर डालना है, वो आपके debit card के ओपर लिखा हुआ, दिख जाएगा, उसके बात क्या करना है, वो आप देख लिजिए, जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं, मैंने यहाँ पर आपन debit card का details यहाँ पर डाल जाएगा, जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं, इंटर्ड OTP, तो आपको यहाँ पर उस OTP को डालना है, तो automatically OTP यहाँ पर detect हो जाएगा, जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं, उसका बात क्या करना है, और यदि आपका OTP डेख नहीं हो रहा है, तो ऐसे में उस OTP को आपको यहाँ पर डाल देना है, जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं, मुझे यहाँ पर OTP मिल चुका है, तो OTP को मैं यहाँ पर डाल दूँगा, तो OTP डालने के बात दोस्तों आपको यहाँ पर green tick देखने को मिलेगा, जैसे के आप यहाँ पर देख सकते हैं, मतलब मे यहाँ पर UPI PIN set कर देज़ेगा उसके बाद फिर से आपको confirm करना है UPI PIN को उसके बाद क्या करना है यहाँ पर सिंप्ल से राइट के उपर क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आपका जो UPI PIN है वो आपके PTM में set हो जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर दे सकते हैं तो आप दे सकते हैं यह लोडिंग हो रहा है तो लोडिंग होने के बात दोस्तों आपका जो नया UPI PIN है वो आपके PTM में set हो जाएगा जैसे कि आप यहाँ पर दे सकते हैं मुझे यहाँ पर करनारा बैंक के तरब से एक मेसेज किया है तो मैं इस मेसेज को ओपन करके आपको दिखाता हो जैसे कि आप यहाँ पर दे सकते हैं दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है कि DR-Customer your UPI PIN set is successful मतलब मैंने जो UPI PIN को set किया है वो successful हो चुका है जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते है तो दोस्तों इसी तरह से आप अपने PTM का UPI PIN reset करके नया UPI PIN set कर सकते हैं बह पर क्लिक कर दोना है तक हमाण अगला जी वीडियो आने वाला है उसका notify को कर दिया जाए चले दूस्तों आच के लिए बाई मिलते हैं अगला वीडियो पर